नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है बिवेक भारत दौज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक दोस्तो आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं एक बहुत ही कमाल की वेबसाइट है बहुत ज्यादा आप लोगों की काम आएगी स्टूडेंट्स के जो लोग प्र autodraw.com आप यह web site देख सकते हैं लिखा हुआ है autodraw.com यहांप एंटर करेंगे के बाद दोस्तो कुछ इस तरीकी का इंटरफेस आपको देख रहा होगा यह इंटरफेस हा रहा है और यहां पर पहले मैं आपको यह सब बता देता हूं दोस्तों यहां स्लेक के लिए हम यहां कि हम यहां पर जो है आप लोग के लिए घर बनाते हैं और घर बनाने के लिए जो है दोस्तों हमें करना क्या है पहले हमें यह जो आप देख रहा होंगे यहां से पैन लेकर और यह बनाते जाना है और आप दोस्तों उपर जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं वह आपको समझ आगया होगा कि एक्चुल में हम उपर क्या ये देखिए और ये जैसे जैसे ये बनता जाएगा ये हमने बना लिया है और हम इसको कुछ इस तरीकी से डिजाइन कर देता है अब दोस्तों आप देख रहे होंगे ये जो मैंने बनाया था ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं था और ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा था लेकिन इससे जोड़ा हुआ एक AI वर्क करता है और ये जो है यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिखा देता है कि आप बनाना क्या चाह रहे थे तो देखिए यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन्स आ गया है और ये एक और इसका इस्तुमाल करके जो है आप काफी सारे काम को कर सकते हैं माली जी आपको यहाँ पर हम एक पैन लेकर और यहां में एक चश्मा बनाकर आपको दिखा देंगे आपको करना क्या है आपको पर यहाँ पर यह दो सर्कल बराने है और बीच में आप यहां पर एक ये पेस्ट करके कहीं भी दोस्तों इसको आसानी से यूज कर पाएंगे और दोस्तों कभी-कभी मान लीजिए आपको धोड़ा बहुती डिजाइन आता है और आप उस डिजाइन को नहीं कर पाते हैं तो आप जो है यहाँ पर जितना भी डिजाइन करेंगे ओटो ड्रो के माध्य वो उतनी देर में आपको यहां पर ओप्शन दे देगा आप जो भी करना चलिए यह देखिए आप जैसे कि हमने बनाया और यहाँ पर यह घर आगया है यह एफेट आवर आ गया है तो आप जो भी डिजाइन देना चाहते है वो आप हो找लें का श्रील्ट का पुर उस करा य तो इस तरीके से आपको यह देंके लिए मिल जाएगा और ये काफ़ ऐची चीज है माली जी हम यहाँ पर एक कुछ और भी बना कर देख लेते हैं यह हमने सकते हैं और यह इस AI को लग रहा है कि हमने कुछ अलग बनाया है और यह देखी हमें काफ़ सारे आफशन्स आ गये है तो आप उन में से जो है जो भी आपको ठीक लगे वो आप जो है यहां से easily बना सकते हैं तो देखी दोस्तों यह हुआ इसका auto draw का function इस website का इसके बाद दिया हुआ यह draw आप अगर कुछ draw करना चाहते हैं यहां पर कुछ बनाना चाहते हैं वो भी आप easily draw कर सकते हैं आप इस pen का size चोटा बड़ा कर सकते हैं उसके according यह जो है यहां पर draw हो जाएगा इसके साथ दोस्तों text आप यहां पर text लिखना चाहें तो आप यहां पर type कर देंगे तो यह इस तरीके से यहां पर text लिखा हो जाएगा आप इस text को भी जो है आप जहां भी इसको ले जाना चाहें convert करना चाहें कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों यह फिल करने के लिए हैं मानली जी हम इसको यहां पर यह जो दिया हुआ है और आप किसी भी पौर्चन को आप जैसे भी इसको फिल करेंगे इसके बाद दोस्तों यह शेप दे रखे हैं आप कोई शेप यहाँ बनाना चाहते हैं कुछ आप डिजाइन कर रहे हैं तो आप जो भी शेप यहाँ बनाना चाहेंगे वो शेप यहाँ इजिली बन जाएगा और काफी अच्छे तरीके से आप इसको इसको इस्तमाल कर पाएंगे जूम करना चाहें दोस्तों जितना भी जूम आप करना चाहते हैं इतना जूम आप यहाँ से कर सकते हैं यह आपको देख रहा है यह आप यहाँ से जूम कर पाएंगे यह दोस्तों दे रखा है अंडू करने के लिए मानली जी आपने कुछ बनाया और वो गलत बन गया तो आप जो है इसको अंडू कर सकते हैं यह देखिए हमें के करके पूरा अंडू करते जा रहा है हमने जो बनाये था यह शुरू से लेके बिलकुल पूरा आखरी तक अंडू हो जाएगा यह देखिए यह इस तरीके से अगर दोस्तों आप डिलीट करना चाहते हैं तो इसको जैसे मानली जी आपने स्लेक्ट कर लिया है और स्लेक्ट करने के बाद हम आपको लेके चलते हैं जैसे मानली जी यह स्लेक्ट हो गया है स्लेक्ट करने के बाद आप इस पूरे पूर्शन को जो है दोस्तों यहां से आसानी से डिलीट भी कर पाएंगे और यह डिलीट भी यहां से हो जाता है इसके बाद दोस्तों हमें करना क्या है हम आपको और चीज भी बता देते हैं और options भी हम बता देते हैं आपको options जो है दोस्तों ये आपको basic यहाँ पर देख रहे हैं और इनका इस्तमाल करके जो है आप यहाँ पर auto draw का काम कर सकते हैं अब दोस्तों आपको यहाँ क्लिक करना ह और यहां देख सकते हैं आप यह तीन प्रकार के pages आपको मिलते हैं आप जिस भी page का use करना चाहें उतना बड़ा page यहां आ सकता है क्योंकि अगर आप यहां से print निकालेंगे तो वो आप उसका according ले सकते हैं आप यहां पर shortcut keys देख सकते हैं अगर आप keyword friendly हैं तो आप यहां पर इन shortcut keys की मदद से यह सभी काम कर सकते हैं जो अभी हमने आपको mouse से करके दिखाए हैं इसी के साथ दोस्तों यहां पर जो है आप how to पर जा सकते हैं और how to में आपको बताये जाएगा कि जो auto draw function है यह किस तरीके से काम करता है कैसे चलता है आप क्या-क्या काम कर सकते हैं यह देखिए यह bicycle बना के दिखा दी गई है और भी आप अगर solo draw करना चाहें अकिला आप खुद ही कुछ design draw करना चाहते हैं color changes करना टाइप text करना यह सभी आपको जो है यहां से देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो काफी अची website है बहुत अच्छा काम करती है और जो भी हमें यह design बगरा बनाने होते थे वह सभी design बनाने के लिए दोस्तो देखिए यहां से हमने यह इसको download कर लिया है आप जो भी यहां पर बनाएंगे जैसे अभी यह blank था तो यह blank आ गया आप जो है इसको यहां से download भी कर सकते हैं आप जो भी file बनाएंगे उसके बाद वो यहां से आसानी से download हो जाएगी तो दोस्तो इस website को use कीजिए और जादर स्यादर इसको share कीजिए share करने के बाद अपने दोस्तों को बताईए किस तरीके से यह काम करती है आप comment के बाद आपसे बता सकते हैं हमें वीडियो जो है आपको कैसा लगा हमारा वीडियो और चैनल को subscribe कर सकते हैं मेरा नाम है बिविक भारत द्वाच थैंक यू कर दो